हेलो स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं wasim sadique Quraishi। स्टूडेंट्स, ये हमारा छठा लेसन है और ये हमारा जो लेसन की जो सीरीज़ चल रही है ये 6 स्टैंडर्ड के लिए है और 6 स्टैंडर्ड में english subject है और उसका छठा लेसन है। तो इसके पहले वीडियोस में हमने पहली एक्टिविटी, दूसरी एक्टिविटी, तीसरी एक्टिविटी और चौथी एक्टिविटी देख चुके हैं। अब हम जो देख रहे हैं पेज नंबर 4 पे हम चल रहे हैं और ये एक्टिविटी है 5 नंबर की, यानी एक्टिविटी 5। इस एक्टिविटी में हमको करना क्या है इस पर हम बात करेंगे। तो मैं पहले तो उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और आप सारी एक्टिविटीज़ कर रहे होंगे और अपने टीचर्स के कांटेक्ट में होंगे। तो चलिए फिर हम पांचवी एक्टिविटी शुरू करते हैं। क्वेश्चन इस तरीके से दिया हुआ है कि one word to fit them all, यानी आपको एक वर्ड ऐसा ढूंढ के निकालना है जो सब पर सूट करे। ठीक है, क्वेश्चन पढ़ के सुना देता हूँ। चूज एटलीस्ट 3 वर्ड्स, यानी चुनिए कम से कम 3 वर्ड्स फ्रॉम द बॉक्स। ये जो बॉक्स आपको यहाँ पर ये, थोड़ा पिंक कलर में दिया हुआ है उसमें से आपको 3 वर्ड चुनना है। And think of something that fit them all, और एक वर्ड ऐसा बाहर से चुनिए जो वो 3 वर्ड जो आप इसमें से चुने वो उस पर फिट हो जाए। ठीक है, write down the meaningful phrase you have made, और जो आपने मीनिंगफुल जो सेंटेंस बनाया है इसमें से 3 लेकर और एक आपका जोड़कर उसको अपने नोटबुक के अंदर लिखना है। फॉर एग्जाम्पल देखिए यहाँ पर जो इतने वर्ड लिखे हुए हैं, पहले मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। Tall, short, little, small, big, young, old, strong, long, thick, thin, fat, cold, hot, bright, nice, clean, clever, dirty, soft, hard. इस तरीके से इसमें पूरे वर्ड्स दिए हुए हैं। तारा क्या कह रही है सुनिए, a soft little wallet fish. ठीक है, इसने फिश इसमें जोड़ दी है और 3 वर्ड इसमें से लिए है। कौन से? सॉफ्ट लिटिल वॉलेट, ये बॉक्स में दिए हुए हैं और फिश ऊपर से जोड़ दिया गया है। नीचे कुकू कह रही है a soft little wallet bird. अब इसने क्या की है, फिश की जगह पर बर्ड यूज कर लिए। ठीक है, आ फ्लावर, ये तो सिंगल है, ये बाहर से लिया हुआ है, इसमें 3 वर्ड जोड़े हुए नहीं है। A cap, I don't know, Toto कह रहा है मुझको पता ही नहीं है। मिट्टू कह रहा है आई स्नेल, स्नेल जो होता है वो स्लो चलता है, आप कीड़े के बारे में जानते होंगे। A soft little wallet toy mouse. ठीक है, अब इसमें मैं आपको बताता हूं कि 3 वर्ड मैं जो इसमें से लेता हूं और एक वर्ड उसमें जोड़ के सेंटेंस कैसे बनेंगे। For example a beautiful yellow soft, अब इसमें ब्यूटीफुल येलो सॉफ्ट मैंने इसमें से लिया हूं। चिकन, ठीक है, इसकी जगह पे यानी जो चूजा होता है पीले कलर का वो आप ले सकते हैं, या आप ले सकते हैं क्या a beautiful yellow soft toys, खिलौना। हो गया एक सेंटेंस, एक बाहर से लिए, ये तीनों उस पर फिट हो रहे हैं। A pretty golden little dog, ठीक है, सॉरी डॉल, डॉग भी लगा सकते हैं आप क्योंकि खिलौने की बात हो रही है। A pretty little, a pretty little golden, a pretty golden little doll, ठीक है, इसके अंदर प्रिटी गोल्डन लिटिल हमने बॉक्स में से लिए और डॉल बाहर से उसमें ऐड करके एक पूरा जुमला हमने बना लिए। A tall thick green tree, बहुत ऊंचा जाड़ा हरे कलर का tree. A soft young and violet fish, fish बाहर से लिए हुए, बाकी के तीन बॉक्स में से लिए हुए। A soft little violet bird, bird बाहर से लिया हुआ है, बाकी सब इसमें से। तो आप समझ गए होंगे कि तीन वर्ड हमको इसमें से लेना है और एक बाहर से आप कोई भी चीज़ उसमें जोड़कर इस तरीके के सेंटेंस बनाकर अपनी नोटबुक में लिखेंगे और हमें व्हाट्सएप पर भेजेंगे। ठीक है, तो ये पांचवी एक्टिविटी इस तरीके से हमारी कंप्लीट हुई। इसी वीडियो के अंदर आप देखेंगे छठी एक्टिविटी। छठी एक्टिविटी में आपको करना क्या है, ठीक है, क्वेश्चन मैं पहले पढ़ के बता देता हूँ। Five beginnings but one end, यानी शुरुआत तो पांच तरीकों से हो रही है लेकिन उसका एंड एक ही होगा, ये है। ठीक है, फॉर्म ग्रुप ऑफ फाइव सेवन, यानी आपको पहले तो तैयार करना है ग्रुप, एक ग्रुप में पांच से सात लोग हो सकते हैं, स्टूडेंट हो सकते हैं। Choose one of the following phrase as the end, नीचे जो येलो इसमें आपको कुछ फ्रेज दिए हुए हैं उसमें से आपको चुन लेना है, वो वर्ड्स भी है उसमें, वो चुनकर इनैक्ट द फ्रेज, और वो फ्रेज को साथ में आपको एक्टिंग भी करना है। ठीक है, अगर आप स्विमिंग बता रहे हैं तो आपको बताना है कि भाई आप स्विमिंग कर रहे हैं। Then use it to frame different sentences, और इसी फ्रेम को जो येलो इसमें दी हुई है उसको डिफरेंट सेंटेंसेस में आपको यूज करना है। Enact the sentence, write down any five of them, और इसमें से पांच को आपको अपनी बुक में लिखना है। तो मैं समझता हूँ कि अभी आपको फिलहाल में ये पूरा जो क्लियर नहीं होंगी, पिक्चर पूरी क्लियर नहीं होंगी, लेकिन अब आपके समझ में आएगा। देखिए ये जो तस्वीर इधर सामने नजर आई है जहां पर सबसे ऊपर में टॉप पे तारा खड़ी हुई है, तारा ने इसमें से एक वर्ड, एक फ्रेज ले लिया है, वो है स्विमिंग इन अ टैंक, यानी टैंक के अंदर तैर रहा, तैरना। ठीक है, ये तारा ने कहा, तारा ने कहा स्विमिंग इन अ टैंक। अब कुकू ने लिया है और कुकू ने उसमें क्या यूज कर लिया है, I am. ठीक है, उसने कहा I am swimming in a tank, मैं टैंक में तैर रही हूं, कुकू कह रही है। वही जुमला अब उसने लिया, पैडी ने ले लिया। पैडी कह रहा है I am also swimming in a tank, also means होता भी, तो वो कह रहा है मैं भी स्विमिंग कर रहा हूं टैंक के अंदर, यानी कुकू भी तैर रही है, ये भी। फिर ये बात बिट्टू पर आई, बिट्टू कहता है we are swimming in a tank, हम टैंक में तैर रहे हैं। ठीक है, पैडी, अ, पैडी ने भी हो गया। मिट्टू कह रहा है we was, sorry, he was swimming in a tank, वो टैंक में तैर रहा था, ये मिट्टू ने कहा। टोटो खामोश है, सोया हुआ है। मियाँ जो बिल्ली है वो कह रही है आई हेट स्विमिंग, वो कह रही है मुझे जो है तो नफरत है तैरने से, क्योंकि उसके अंदर वो गीली हो जाती है और बिल्लियों को ज़्यादा गीला रहना पसंद नहीं है। ठीक है, तो ये तो एक एग्जाम्पल यहाँ पर दिया हुआ है। अब हम इसमें से एक नया वर्ड लेकर फिर इसको बनाने की कोशिश करते हैं। जैसे मैंने लिया हूँ अब रीडिंग, ठीक है, मैंने लिया हूँ। अब तारा कह रही है रीडिंग, तो कुकू कहेंगी आई एम रीडिंग, ठीक है। फिर पैडी कहेगा आई एम ऑल्सो रीडिंग, मैं भी पढ़ रहा हूँ, ठीक है। बिट्टू कहेगा ही वॉज रीडिंग, वो पढ़ रहा था, ठीक है। आ, उसके बाद बिट्टू कहेगा वी आर रीडिंग, हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। टोटो खामोशी रहेगा, वो पढ़ेगा नहीं। और मियाँ को आप चाहे तो यूज करें या छोड़ भी सकते हैं, क्योंकि वो कह रहा है कि आई हेट रीडिंग। मियाँ कहेंगे कि मुझे पढ़ना पसंद नहीं है, लेकिन वो ऐसा कहेंगी नहीं क्योंकि जानवर है, इसलिए ये वर्ड यहाँ पर यूज़ ना किया जाए, क्योंकि रीडिंग एक अच्छा वर्ड है इसलिए। स्माइलिंग, स्माइलिंग यूज़ करो। अ, ये कहेंगे आई एम स्माइलिंग, वो कहेंगे आई एम ऑल्सो स्माइलिंग, वो कहेंगे वी आर स्माइलिंग, वो कहेंगे कि ही वॉज स्माइलिंग। फिर उसके बाद में आप क्राइंग ले लो तो वो कहेंगे कि आई एम क्राइंग, वो कहेंगे I am also crying, we are crying. तो ऐसे आपको इनको यूज़ कर करके पूरे सेंटेंस अपने book में लिखना है, ठीक है। बहुत ही ईजी है। लाफिंग यूज़ करना है आपको, playing with a ball use करना है आपको, कैरिंग अ हैवी बैग्स यूज़ करना है आपको। सेंटेंस सेम ही रहेंगे, बस आपको सही तरतीब में लगाना है और उसका मीनिंग आपको समझना है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये एक्टिविटीज़ भी आपको दोनों एक्टिविटीज़ समझ में आ गई होंगी। कुछ नहीं समझ में आया तो कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं या फिर अपने इंग्लिश टीचर से आप पूछ सकते हैं इसके ताल्लुक से कि इसको कैसे सॉल्व करना है। अपने book में लिखिए। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप आज की वीड-, अ, जो वीडियो है, एक्टिविटीज़ है, आपको पसंद आई होंगी। आप इसे ज़रूर घर पे करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे और ये सेंटेंसेस जो बन रहे हैं उसको डेली लाइफ में यूज़ भी करेंगे। तो फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो के अंदर। तब तक के अपना ख्याल रखिए, हमें दुआ में याद रखिए और रोज़ाना 11 बजे GreenStudy को चेक ज़रूर कीजिए। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।